HELLO DOSTO MAI HU VIKAS aur swagat hai aap sabhi ka MAHARSHI STUDY mein। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 का प्रश्नावली 2.3 का क्वेश्चन नंबर 5 के बारे में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है कि बहुपदों P X, G X, R X और क्यू एक्स को एक ऐसे उदाहरण दीजिए जो विभाजन एल्गोरिदम को संतुष्ट करता हो, ठीक है, तथा घात पी एक्स बराबर हो घात क्यू एक्स के। और दूसरा क्वेश्चन क्या दिया है कि घात क्यू एक्स बराबर हो आर एक्स के। और तीसरा क्या दिया है कि घात आर एक्स बराबर जीरो हो, ठीक है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे समझेंगे, इससे पहले हम समझ लेते हैं ये क्यू एक्स क्या है और पी एक्स क्या है और आर एक्स क्या है, ठीक है, और इसमें जी एक्स क्या है, ठीक है। तो देखिए इसमें जो हमारा आर एक्स है, आर एक्स बराबर है, ये हमारा शेषफल है, ठीक है, जिसको अंग्रेजी में हम रिमाइंडर कहते हैं, शेषफल है। और इसमें क्यू, क्यू है ये भागफल है जिसको हम कोसेंट कहते हैं, क्यू एक्स बराबर में भागफल, ठीक है। और इसमें पी एक्स है, ठीक है, ये जो पी एक्स है ये इसको भाजक, ये भाजक होता है, ठीक है, इसको हम पी एक्स बराबर दर्शाते हैं, ठीक है। और भाजक को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, डिविडेंड कहते हैं, ये भाज्य है, ठीक है, पी एक्स भाज्य होता है, इसको हम इंग्लिश में डिविडेंड कहते हैं। और इसमें हमारा जो जी एक्स है, जी एक्स, इससे हम भाग देते हैं, ठीक है, जिसे हम डिवाइजर कहते हैं, और इसको हम भाजक कहते हैं हिंदी में, ठीक है। ये इतना हमारा इसमें दिया है, ठीक है। देखिए इसको इजी तरीके से समझ लेते हैं, जैसे कि हम किसी दो का गुणा हम इसमें पाँच में किए, ठीक है, दो दूना चार, ये एक, तो इसमें जो पाँच है, ये जो पाँच है ये हमारा भाज्य होगा, ठीक है, इसमें हमारा ये पाँच हो जाएगा। और ये जो दो है ये हमारा भागफल हो जाएगा, मतलब कि ये है क्यू एक्स है दो, और इसमें जो शेषफल हो जाएगा आर, ये हमारा एक हो जाएगा। और जो इसमें भाजक होगा ये दो, ये हमारा जी एक्स हो जाएगा दो, ठीक है। तो ये इतना आप लोगों ने समझ लिया। अब इसमें देखिए क्या कह रहा है कि ऐसे उदाहरण लीजिए, ऐसे उदाहरण हमें लेना है कि पी एक्स, पी एक्स मतलब कि भाज्य, जो हमारा भाज्य हो वो बराबर हो क्यू एक्स, ये जो भाज्य है ये बराबर, इसका घात जो है वो बराबर होना चाहिए भागफल के, ठीक है। इस तरह का हमें उदाहरण लेना है। तो देखिए मान लीजिए हम इसमें कोई, आप कोई भी उदाहरण ले सकते हैं, बस इसमें पी एक्स का घात और क्यू एक्स का घात हमेशा बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए हम ले लेते हैं इसके लिए नंबर एक के लिए एक से हम अगर इसमें भाग कर दें एक्स स्क्वायर में, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर, अब एक का गुणा इसके साथ करते हैं, ये तो भाग का रूल होता है, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये कट जाएगा। तो देखिए इसमें हमारा भाज्य क्या है, भाज्य बराबर में एक्स स्क्वायर है, ठीक है, और भागफल, भागफल भी हमारा क्या आया, एक्स स्क्वायर आया है, ठीक है। तो देखिए भाज्य मतलब कि पी एक्स और भागफल मतलब कि क्यू एक्स, क्यू एक्स, ठीक है। तो पी एक्स के बराबर क्यू एक्स है या नहीं है, देखिए इसके भी घात में दो है, इसके भी घात में दो है, ठीक है, मतलब कि घात ये बराबर हो गया, तो ये हमारा उदाहरण सही है, ठीक है। इसी तरह से आप दूसरा भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर सेकंड को लिख दिया, क्या कह रहा है ये कि घात क्यू एक्स बराबर होना चाहिए घात आर एक्स के, ठीक है, मतलब कि क्यू एक्स भागफल के घात के बराबर होना चाहिए शेषफल का घात, ठीक है, केवल हमें घात देखना है। तो देखिए इस तरह के एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, आप भी कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने ले लिया एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स और प्लस में टू, फिर यहाँ पर हम ले लेंगे फोर एक्स का स्क्वायर प्लस में फोर एक्स प्लस फोर, ठीक है। अब इसमें हम करेंगे भाग इससे, ठीक है, तो फोर यहाँ पर लिख देंगे और उसके बाद से ये एक्स स्क्वायर गुणा इस फोर में करेंगे तो ये हो जाएगा फोर एक्स का स्क्वायर, फिर ये एक्स का गुणा इसके साथ हो जाएगा फोर एक्स, और फिर इसका साथ हो जाएगा प्लस में एट, ठीक है। दोस्तों अगर आपको भाग करना सीखना है तो क्वेश्चन नंबर एक को जरूर देख लीजिए, उसमें हमने भाग करने का बहुत ही आसान तरीका बताया है, ठीक है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको देखते हैं। अब इसके चिन्ह को बदल देते हैं, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो ये बचेगा क्या, माइनस में एट। अब इसमें देखिए, अब एट के माइनस एट के ऊपर क्या घात कितना लगा है, एक लगा है। हम जानते हैं कि जहाँ कोई भी घात नहीं हो वहाँ एक होता है, ठीक है। और चार के ऊपर घात क्या लगा है, एक लगा है, ठीक है। तो यही हमारा इन क्या कह रहा है कि घात क्यू एक्स बराबर होना चाहिए घात आर एक्स के। तो देखिए क्यू एक्स मतलब कि हमारा शेषफल के घात कितना है, एक है, भागफल का घात कितना है, एक है। तो इसको हम कह सकते हैं कि क्यू एक्स का घात बराबर है आर एक्स के, ठीक है। तो अब देखिए थर्ड नंबर देख लेते हैं। थर्ड नंबर में हमारे क्या कह रहा है कि घात आर एक्स बराबर में जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए इसी, इसी उदाहरण को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करके ले लेंगे। देखिए एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स और प्लस में वन कर देंगे, इसमें टू था इसमें वन कर देंगे, और फिर फोर एक्स का स्क्वायर प्लस में फोर एक्स और प्लस फोर, ठीक है, अब इसमें भी हम चार से कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर गुणा इसके साथ करेंगे तो चार एक्स का स्क्वायर, फिर इसका इसके साथ प्लस में चार एक्स, फिर एक का इसके साथ प्लस में चार, तो माइनस माइनस और ये माइनस, इससे इस कैंसिल, तो नीचे क्या बचा, कुछ नहीं बचा, मतलब कि जीरो बचा। ठीक है, तो इससे स्पष्ट है कि आर एक्स बराबर में जीरो हो गया। ठीक है, यही हमें बताना था, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।